नमस्कार, स्वागत है साहित्यिक झरोखा चैनल पर। आज हम करेंगे घनानंद के पद व्याख्या भाग-3। हम सब जानते हैं कि घनानंद जी रीतिमुक्त काव्यधारा के एक प्रसिद्ध कवि हैं और इन्होंने अपने मन के भावों को अभिव्यक्त करने के लिए जिन पदों की रचना की है उसमें मुख्य नायिका के रूप में सुजान है। कहीं-कहीं सुजान के रूप में ये कृष्ण को भी संबोधित करते हैं। तो आइए इनके पदों की व्याख्या प्रारंभ करते हैं। कंत रमे उर अंतर में सुलहे नहीं क्यों सुख राशि निरंतर। दंत रहे गहे आंगुरी ते जू वियोग के ते तचे प्रतंत्र। यहाँ पर घनानंद जी क्या कहते हैं कि कंत रमे, कंत अर्थात प्रेमी, रमे उर, उर अर्थात हृदय के अंदर में, कि जिस हृदय में प्रेमी निवास करते हैं, सुलहे वो, सु यानी वो, लहे प्राप्त करते हैं, न, प्राप्त लहे यानी प्राप्त, नहीं क्यों सुख राशि निरंतर, लेते हैं या प्राप्त करते हैं क्यों नहीं सुख राशि निरंतर यानी लगातार। कहने का तात्पर्य क्या है कि जिनके मन में उनके प्रियतम निवास करते हैं वो सुख की प्राप्ति निरंतर क्यों ना करें, यानी उन्हें निरंतर सुख प्राप्त क्यों ना हो। दंत रहे गहे आंगुरी ते, अर्थात दांतों, दंत रहे दांतों में रहे, गहे, गहे यानी ग्रहण करना, आंगुरी यानी दांतों के बीच में अंगुली दबाना। दांतों के बीच में अंगुली कब दबाते हैं? जब हमें किसी बात पर भरोसा नहीं होता या किसी बात पर आश्रय होता है, तब हम अपनी दांतों में उंगली दबाते हैं। जू वियोग, वियोग के ते तचे प्रतंत्र, ते अर्थात आँच, आँच, तचे यानी तपे, प्रतंत्र यानी अधीन होकर। यहाँ पर क्या कहना चाहते हैं कि जिनके हृदय में प्रेमी निवास करते हैं वो सुख का आनंद क्यों ना प्राप्त करें, लेकिन घनानंद, घनानंद के साथ इसके विपरीत है। घनानंद के हृदय में उनकी प्रेमिका निवास भी करती हैं, लेकिन फिर भी उनका जो वियोग है वो असहनीय है और इस वियोग की दशा को देखकर लोग दांतों के बीच में उंगली दबा लेते हैं कि घनानंद किस प्रकार के वियोग की आग में तप रहे हैं, उस वियोग अपने प्रेमी के अधीन होकर किस प्रकार उनके जीवन में जो वियोग है वो अग्नि के रूप में जल रहा है, उन्हें जला रहा है। इस बात को देखकर लोग भी आश्चर्य करते हैं और अपने दांतों के बीच में उंगली दबाते हैं।
जो दुख देखती हूँ घनानंद, कि जो दुख देखती हूँ यानी मैं घनानंद का, रैन दिना बिन जान सुतंत्र, कि जो भी लोग घनानंद के दुख को देखते हैं, रैन बिना, रैन यानी रात्रि, रात्रि, दिना यानी दिन, बिन यानी बिना, जान, जान का मतलब जानना, स्वतंत्र अर्थात स्वतंत्र, कि वो स्वतंत्र रूप से रात दिन इस बात को जानते हैं। जाने बेई दिन राती, जानते हैं बेई वो ही, वो ही कौन, जो दिन और रात के अंतर को स्वतंत्र रूप से पहचानते हैं। दिन राती बखाने ते जाए परे दिन रात को अंतर, कि वो लोग इस बात को दिन रात बहुत अच्छे से समझते हैं, जो लोग बखाने यानी बताने ते जाए परे, बताने से भी हो जाता है दिन रात को अंतर, अर्थात दिन और रात में जो अंतर है उसके बारे में कहते हैं कि ये मेरे जीवन में जो भाव है, वियोग का भाव है, वियोग का दुख है, इस दुख की पीड़ा को केवल वही लोग जान सकते हैं जो स्वतंत्र विचार करते हैं दिन और रात के बारे में। और स्वतंत्र विचार क्या करते हैं कि दोनों में कितना अंतर है, रात्रि और दिन दोनों का अपना अपना अलग अलग स्थान है और दोनों में बहुत बड़ा अंतर है। वैसे ही संयोग और वियोग के भाव में बहुत बड़ा अंतर है, संयोग और वियोग में। संयोग की अवस्था सुखदायी होती है और वियोग की अवस्था उसके विपरीत दुखदायी होती है, अर्थात जीवन में दुख, दुख का विस्तार कब होता है? वियोग की अवस्था में। लेकिन इन दोनों बातों को कौन समझ सकता है? जो ये जानता है कि दिन का अपना अलग महत्व है और रात का अपना अलग अस्तित्व है। तो दोनों के बारे में जो दोनों के अंतर को जानता है वही संयोग और वियोग के अंतर को भी समझ सकता है। इस पद में कवि अपने मन के भाव को अभिव्यक्त करते हुए प्रेम करने वाले के लिए जिसके प्रति प्रेम का भाव है उन दोनों के बीच में कैसा सामंजस्य होना चाहिए उसके बारे में कहते हैं कि चंद चकोर की चाह करे, कि जिस चाँद की चकोर हमेशा चाह करते हैं, वास्तविक प्रेम कब है? जब चाँद भी उस चकोर की इच्छा करे, चाँद भी उस चकोर को प्राप्त करने की इच्छा करे। घन आनंद, घन आनंद, घन, घन अर्थात बादल, आनंद देने वाले बादल जो कि स्वाति नक्षत्र में आते हैं। किस लिए आते हैं? पपीहे के लिए, कि पपीहा उस बादल का इंतजार करता है, लेकिन स्वाति नक्षत्र में आने वाला वो बादल पपीहे का इंतजार करे, उसे जल देने के लिए वो ध्यावे यानी दौड़ा चला आए, पपीहे की प्यास बुझाने के लिए स्वयं स्वाति नक्षत्र का बादल उसके पास आ जाए। त्यों त्रैसरनी के ऐन बसे रवि, त्रैसरनी होता है लघु लघु या छोटे से छोटा भी कण जिसे हम कहेंगे कि एन, एन अर्थात घर, बसे रहे रवि, रवि अर्थात सूर्य, कि वास्तविक प्रेम कब है? जब एक इस पृथ्वी का छोटे से छोटे कण के पास भी सूर्य की किरणें स्वयं पहुँच जाएँ। मीन पे दीन द्वै सागर आवे, मीन यानी मछली, मछली पे दयावान होकर स्वयं सागर आ जाए, कि मछली के पास स्वयं दीन द्वय यानी विनम्र होकर या नरम स्वभाव होकर स्वयं सागर जल मछली के पास आ जावे। मोसो तुम्हें सुनो जान कृपा निधि, मोसो मुझसे तुम्हें सुनो जानो हे कृपा के सागर, ने निभायो यो छवि पावे, ने यानी प्रेम, निभायो अर्थात निर्वाह किया, निर्वाह करना यानी उसको, उसका पालन करना, ऐसी छवि पावे, ऐसी छवि तुम प्राप्त करो। यहाँ पर ईश्वर और सुजान दोनों के बारे में अपने मन के भाव अभिव्यक्त किए हैं। अगर प्रेमी के रूप में देखें तो सुजान के लिए वो कह रहे हैं और भगत के रूप में देखें तो अपने भगवान से वो निवेदन कर रहे हैं। जो अपनी रुचि राचि कुबेर सु, रंक ही ले निज अंक बसावे। जो यानी जैसे अपनी रुचि अपनी इच्छा राचि लगी कुबेर सु, कुबेर से, किससे लगी कुबेर की इच्छा? रंक से, यानी गरीब इंसान से, जो रंक है गरीब है, उससे धन के देवता कुबेर की ऐसी रुचि लग जाए कि ले निज अंक बसावे, लेकर निज अपने अंक यानी गोद में बिठावे या बिठाए। अर्थात कुबेर जो धन के देवता माने गए हैं वो गरीब इंसान पर अपनी इतनी कृपा कर दे कि उसे वो अपनी गोदी में बिठा ले, अर्थात उसके जीवन में सुख सुविधाएँ स्वयं कुबेर देव ही प्रदान कर दें। तो यहाँ पर क्या बताना चाहते हैं, इन भावों से ये कहना बताना चाहते हैं अपने इन विचारों से कि जो प्राप्त करने वाला है उसे मांगना ना पड़े, देने वाला स्वयं उसके पास आ जाए, यही प्रेम भाव का समर्पण है, जिससे कि जो प्रेम है वो स्वच्छ स्वच्छ प्रेम है। तो यहाँ पर वो अपनी प्रेमिका सुजान से इसी प्रकार की आशा करते हैं कि वो अपने प्रेम को सुजान से मांगे नहीं, बल्कि सुजान स्वयं उस पर इसी प्रकार मेहरबान हो जाए, जैसे कि स्वाति नक्षत्र का बादल है, चाँद के लिए चकोर है, प्रत्येक कण के लिए सूर्य की किरणें हैं, मछली के लिए जल की है, जल है। उसी प्रकार वो कहते हैं कि कुबेर जो अपने रंग या गरीब व्यक्ति को जैसे अपनी गोद में बिठा लेते हैं, उसी प्रकार की आशा वो सुजान से भी करते हैं। जो बुद्धि सो सुघराई रचे कोई, जो यानी जैसे, बुद्धि से सुघराई यानी चतुराई, चतुराई रचे कोई यानी चतुर होने का प्रयास करे अपनी बुद्धि से। शारदा को कविताई सिखावे। शारदा कौन है? लक्ष्मी, माफ करिएगा, सरस्वती। सरस्वती यानी विद्या की देवी जो शारदा है, सरस्वती है, उसको कविताई सिखाने का प्रयास करे यानी उसे काव्य लिखना सिखाने का प्रयास करे। कौन? जो अपने आप को ज़्यादा बुद्धिमान समझते हैं वो अपनी चतुराई दिखाने का प्रयास करते हैं। और वो कैसे चतुर हैं? स्वयं ज्ञान की देवी शारदा को भी कविताई सिखावे अर्थात ज्ञान देने का प्रयास करते हैं। मूर्तिवंत महालक्ष्मी, मूर्ति के रूप में स्थापित महालक्ष्मी के उर यानी हृदय पर पोतहरा रची ले पहिरावे। पोतहरा यानी कांच के मनकों मणकों की माला पहिरावे यानी पहनाने का प्रयास करे। बहुत ही विपरीत है। महालक्ष्मी यानी धन की देवी के गले में कांच की माला पहनाकर उसे प्रसन्न करने का प्रयास करे। राग वधु चित चोरन के हित सोधि सुधारी के तानही गावे। राग वधु अर्थात राग रागनियों को जानने वाली जो देवी हैं उसके हृदय को चुराने के लिए या उसके हृदय को जीतने के लिए सोधी सुधारी, हित यानी के लिए सोधी सुधारी के तानही गावे। और क्या करते हैं उसके चित्त को चुराने के लिए शोधात्मक, शोधी सुधारी यानी शोधात्मक या ढूंढ ढूंढ कर अलग अलग प्रकार के तान ही गावे, तान गाते हैं कि जो स्वयं ही रागों की देवी है उसके लिए ढूंढ ढूंढ कर तान गाना ये कहाँ के लिए उचित है। त्यों ही सुजान तिये घनानंद मोजिए बोरई रीति रिझावे। त्यों ही वैसे ही सुजान, सुजान कौन है? जो उनकी प्रेमिका है, तिये यानी स्त्री, सुजान जो उनकी प्रेमिका है उसे घनानंद मोजिए, मोजिए यानी मेरे, जिये अर्थात मन को, बोराई क्या है? पागलपन, रीति यानी परंपरा या तरीका, रिझावे कि इसी प्रकार वो कहना चाहते हैं कि मैं यानी घनानंद भी उसी पागलपन से ऐसी पद्धति या ऐसी रीति अपना रहा हूँ कि मैं सुजान नामक जो स्त्री है उसे रिझाने का प्रयास कर रहा हूँ, जबकि तो सुजान तो पहले से ही चतुर है, उसे रिझाने के लिए मुझे और अधिक ज्ञानवान होना पड़ेगा। इसमें कवि क्या कहना चाहते हैं कि उसकी प्रिया तो पहले ही पूर्ण सर्वगुण संपन्न है, उसे रिझाने के लिए उसके पास कोई ऐसी कला नहीं है। क्योंकि जो भी उदाहरण दिए हैं, सरस्वती के लिए बताया कि उसे कविता सिखाना, लक्ष्मी के लिए बताया कि उसे धन चढ़ाना, रागवधु के लिए कहा है कि उसके लिए विशेष गायन करना, जबकि स्वयं तो उस कार्य की रचयिता हैं, शारदा यानी सरस्वती तो ज्ञान देने वाली, उसे हम क्या ज्ञान देंगे? महालक्ष्मी तो स्वयं धन देने वाली है, उससे हम क्या धन की माला चढ़ाएँगे या कांच की माला चढ़ाएँगे? जो राग वधु है यानी जो गायन की दे, देवी हैं, उसका हृदय चुराने के लिए हम क्या गायन ढूंढेंगे, कहाँ से तान लेकर आएँगे? वैसे ही वो कहते हैं कि सुजान तो पहले से ही एक चतुर स्त्री है, उसके लिए उसको रिझाने का प्रयास करना मेरा पागलपन ही है। यानी जिस रीति का मैं प्रयोग कर रहा हूँ उसको रिझाने के लिए तो मुझे और ज़्यादा ज्ञानवान होना पड़ेगा। यहाँ पर मन के भावों को अभिव्यक्त करते हुए घनानंद कहते हैं कि तपसी उसास, तपसी यानी तपते हुए, तपते हुए अर्थात गरम, गरम, उश्वास क्या है? साँसें, कि तपती हुई साँसें जो उसके गरम साँसें निकल रही हैं उन सांसों को ओधि, ओधि यानी अवधि, अवधि अर्थात समय, रूंधिए रोकना, कहाँ लो दया। वो यहाँ पर क्या कहती हैं, कौन कह रहा है ये? ये घनानंद अपने मन के भावों को अभिव्यक्त करते हुए कहते हैं कि विरह के कारण उनकी साँसें तप रही है और वो इन्हें रोकने का अगर प्रयास भी करें तो कितने समय तक उसको रोक पाएं, अवधि अर्थात समय तक, कि इस विरह की अवस्था में कहाँ तक वो रोक पाए या कितना समय व्यतीत कर पाए। कहने का भाव क्या है कि जो समय है वो उनसे काटे नहीं कट रहा है, इस वियोग की अवस्था के कारण वो बहुत अधिक दुखी हैं, परेशान हैं और उनका समय व्यतीत ही नहीं हो रहा है। बात बूझे सैननी ही उत्तर उचारिए। और उनकी हालत कैसे हो गई है कि कोई अगर उनसे कोई बात बूझे, पूछता है तो वो क्या करते हैं, सैननी, सैननी से तात्पर्य क्या है, इशारों में ही समझाने का प्रयास कर, करते हैं। उत्तर उच्चारिए, और अपने जो उत्तर है, पूछी गए प्रश्न का जो उत्तर है वो उसका उच्चारण नहीं करते बल्कि संकेतों में ही उसे उच्चारित करते हैं, अर्थात संकेतों के माध्यम से ही उत्तर बताने का प्रयास करते हैं, क्योंकि विरह के कारण वो बोलने में असमर्थ है। उनकी जो दशा है वो इतनी अधिक खराब है या इतनी अधिक वो वियोग दशा के कारण इतनी हाल, हालत उनकी खराब है कि उनकी गर्म साँसें उन्हें बोलने भी नहीं दे रही, और ऐसे में वो किसी भी प्रश्न का उत्तर बोल कर नहीं बल्कि इशारों से समझाकर उस उत्तर को उच्चारित करने का प्रयास करते हैं। उड़ी चलियो रंग कैसे राखिए कलंकी मुख, अनलेखे कहाँ लो न घूंघट उघारिए।
और अपने मन के भावों को व्यक्त करते हुए क्या कहते हैं कि उड़ी चलियो रंग, कि मेरा जो रंग है वो उड़ गया है वियोग के कारण। कैसे राखिए कलंकी मुख, और कैसे रखूं मैं जो ये मेरा वियोग के कारण कलंकित हो गया है मेरा चेहरा, उसे कैसे रखूं, क्योंकि उसका तो रंग ही उड़ गया है। अनलेखे, अनलेखे यानी जिसका कोई हिसाब किताब नहीं है, जिसका कोई लेखा नहीं है। कहाँ लो न घूंघट उघारिए, कहाँ लो यानी कहाँ तक, न उघाड़ूं क्या घूंघट, कि मैं कब तक अपने मुंह को छुपा कर रखूं, कब तक घूंघट ना उघाड़ूं, क्योंकि मेरा मन ऐसा तो कोई समय नहीं है जिसकी मुझे आस हो कि कब मेरा अपनी प्रेमिका से मिलन होगा, और इसी आस के ना होने के कारण मैं अपना घूंघट भी नहीं उघाड़ पा रहा हूँ, क्योंकि मेरा मन कलंकित हो गया है या मेरा चेहरा जो है वो कलंकित हो गया है। क्यों? क्योंकि वियोग के कारण उसका रंग उड़ गया है। जरी बरी छार हवे न जाए हाय ऐसी वैसी। यहाँ पर क्या कहते हैं कि जरी बरी जलकर, जल जल जलना क्या है यानी जलना, अग्नि में जलना, बरी बल, जल बल कर, छार यानी राख, हवे न नहीं होती, जाए हाय ऐसी वैसी, वैसी अर्थात आयु, कि ऐसी ये आयु भी समाप्त नहीं होती। क्यों? क्योंकि उसका शरीर जल बलकर राख होने के लिए भी तैयार नहीं है। कहने का अभिप्राय यहाँ पर क्या है कि उसे मृत्यु भी प्राप्त नहीं होती। चित्त चढ़ी, चित्त अर्थात हृदय में चढ़ी बस गई है मूर्ति किसकी? सुजान की। और क्यों उतारिए, और वो उसे कैसे उतारे? सुजान की जो मूर्ति है यानी सुजान की जो सूरत है वो उसके चेहरे में उसके हृदय में बस गई है। किसका चेहरा? सुजान का चेहरा घनानंद के हृदय में बस गया है और वो चाह कर भी उसे उतार नहीं सकते, अर्थात उसे अपने हृदय से बाहर निकाल नहीं सकते। वह सुजान को संबोधित करते हैं कि कठिन कुदाएं आए घिरी हो अनंत घन, कि कठिन अर्थात बुरा, कुदाए समय आकर घेर रहा है, हो यानी मुझे, किसे? आनंद के घन जो घनानंद हैं उन्हें कठिन समय ने आकर घेर लिया है। रावरी बसाए तो बसाए न उजारिए, रावरी यानी आपने, आपने मेरे हृदय में स्थान बनाया है तो उसे उजाड़िए मत। उजाड़ने का तात्पर्य यहाँ पर क्या है? नष्ट मत करो। क्या कहना चाहते हैं यहाँ पर कि हे आनंद घन अर्थात सुजान को संबोधित कर रहे हैं कि कठिन समय आ गया है मेरे जीवन में। कैसे कठिन समय आ गया है कि वो ना तो जी सकते हैं और ना ही मृत्यु को प्राप्त कर सकते हैं। और इसीलिए वो कहते हैं कि आपने रावरी अर्थात आप मेरे हृदय में आकर बस गए हो तो अब उसे मत उजाड़िए। क्या कैसे ना उजाड़े कि उनका जो प्रेम का निवेदन है वो उसे स्वीकार करे और प्रेम प्रेम से भरे हुए उनके हृदय को ना उजाड़े, ना तोड़े। तो यहाँ पर अपनी विरह व्यथा का अभिव्यक्ति कर रहे हैं प्रेम के सामने, प्रेम के प्रेम के साथ किसके सामने? सुजान के सामने, और उनसे निवेदन करते हैं कि वो उनके हृदय को ना तोड़ें, उनके हृदय में जब वो आकर बस ही गए हैं तो उस प्रेम भाव को स्वीकार करें। अपने मन के भावों को अभिव्यक्त करते हुए नायिका कहती है कि अकुलानी के पानी परयो दिन राती, सूजो छिन छिन कौन कहू बहरे। मन के भाव क्या है? व्याकुलता के, कि व्याकुलता के पानी अर्थात हाथ में परयो पड़ गया है दिन रात, दिन रात ए प्रत्येक क्षण और एक एक क्षण के लिए भी सुजो छिन कौन कहूँ बहरे। छिन यानी क्षण, कि वो एक क्षण के लिए भी नहीं बहलता। क्या नहीं बहलता? सुजान का हृदय। तो अपने मन के भावों को अभिव्यक्त करते हुए क्या कहती हैं कि मेरा जो हृदय है, मेरा जो मन है वो इतना व्याकुल हो गया है कि एक पल के लिए भी मैं उसे बहला नहीं सकती, एक क्षण के लिए भी बहला नहीं सकती। फिरी बोई करे चित चेटक चाकलों, धीरज को ठिकू क्यों ठहरे। फिरी बोई, फिरी बोई अर्थात चलायमान या चलता है, चलता रहता है। कैसे? चित्त यानी हृदय, जैसे जा, चेटक अर्थात जादू। कैसा जादू? जैसे चाक लो, चाक में होता है। कौन सा चाक? जिस चाक से कुम्हार मिट्टी के घड़े बनाता है और वो चाक निरंतर घूमता रहता है, वैसे ही ऐसे लगता है कि मेरे मन पर ऐसा जादू हो गया है कि वो निरंतर गतिमान रहता है। फिरी, फिरी यानी घूमना, बोई, फिरी बोई यानी चलता रहता है निरंतर, बिल्कुल चाक के समान, जैसे कुम्हार घड़े बनाने के लिए चाक को घुमाता है रोज चलता है, उसी प्रकार जैसे कोई जादू हो गया है मेरे हृदय पर और इसीलिए वो गतिमान रहता है। धीरज को ठिकू क्यों ठहरे, कि धैर्य धारण करने से भी वो ठहरता नहीं है। ठिकू यानी ठिकाना नहीं है उसके ठहरने का, अर्थात वो रुकता नहीं है, धैर्य धारण नहीं करता है। भय कागत नाव उपाय सबे घनानंद ने नदी गहरे, कि भय, भय अर्थात हो गई है, कागज की नाव के समान समान उपाय सबे, कि जैसे एक भव सागर में कागज़ की, भव सागर को पार करने के लिए कागज़ की नाव का उपाय करें, जैसे कागज़ की एक बड़े सागर को पार करने के लिए कागज़ की नाव बनाकर अगर हम उससे पार जाने का प्रयास करें तो वो संभव नहीं है, अर्थात वो उपाय बेकार है। घनानंद की ने नदी में जो बहुत गहरी है, उसमें से निकलने के लिए मेरे जो उपाय हैं वो भी सब बेकार हो गए हैं। कि घनानंद के प्रेम रूपी नदी जो बहुत गहरी है उससे निकलना बिल्कुल वैसे ही है जैसे भव सागर को कागज़ की नाव से पार करना। बिन जान सजीवन कौन हरे, सजनी विरहा विष की लहरें। बिन जान, बिन जान अर्थात बिना सुजान के, बिना सुजान के जो सजीवन है, सजीवन यानी संजीवनी के समान है, कौन हरे, कौन हरे का मतलब दूर करे, कौन दूर करे हे सजनी। जो विष विरह, विरह यानी वियोग रूपी विष की जो लहरें हैं उनसे कौन पार लगाए, उनसे पार केवल सुजान ही लगा सकती है। तो वो सुजान को सजीवनी मानते हैं, जीवनदायिनी मानते हैं कि केवल सुजान ही है जो जीवन प्रदान कर सकती है और वियोग रूपी जो विष की लहरें चारों ओर उठ रही है उनको भी सुजान ही रोक सकती है या उन लहरों को नष्ट भी सुजान ही कर सकती है। तो ये आज हमारे घनानंद के पदों की व्याख्या हमने की। उम्मीद करती हूँ कि व्याख्या आपको बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। अगर ऐसा है तो कमेंट ज़रूर करें और वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।